अब लो एवरीबन मैं चंदन कुमार आप लोग का अपना यूटूब चैनल एसी क्लास्ट में स्वगत है तो चली मेरे दोस्त आज मैं इस वीडियो के मध्यम से उन सभी छात्रों को यह सुचित करना चाहता हूं कि जो 2022 बिहार पॉल टेकनिक में जिनका अभी तक अडवीशन नहीं हुआ वह अब कैसे अडवीशन लें और क्या प्रोसेस करें कि अडवीशन होने की 100% चांस बन जाई तू देखिया अब जो एडवीशन होगी मेरे दोस्त बारवार बोले कि मूपप कॉंसलिंग के द्वारी ह होगी और यह मूपप कॉंसलिंग है क्या क्या प्रोसेस है क्या डॉक्मेंस लगेगी और क्या यह ओनलाइन होगा या ओफलाइन होगा तो चलिए मेरे दोस्त मैं यह सारी जनकारी और कंफ्यूज को इस वीडियो के माद्यम से दूर करूंगा और बताऊंगा कि मूपप कॉ counseling की जाएगी और offline होगी कहां पे होगी पतना कहां पे जाना होगा यह मैं चर्चा करूंगा इस वीडियो के माध्याम से चलिए मेरे दोस्त वहीं हमारा पुराना तरीका अराम से Google पे जाना है और Google पे जैसे ही जाएंगे मेरे दोस्त उसे ही Google में सर्च या Chrome में मारना है BCC BCC मारके इंटर मारना है पेज खुल जाएगा के लिए और देखिए यहां पर पहले ही आ गया कि बिलिंग फोर DCCP 2022 मोप ना आफ्लन कॉंसलिंग तो रही किलिक करें लेकिन कौसलिंग अखिर है क्या इसमें होगा क्या इसके बारे में पहले चर्चा करते है तो निपने कांसलिंग के बारे में चर्चा करूंदा तुँ यहां लेटेस्ट अपडेट में आना है और देखि या फाइब नमबर में DCCPE लेकिन सिक्षी नममर में बोला डिटेल रिगार्डिंग है मौपप कॉंसलिंग के बारे में तो इस पर क्लिक करेंगे और इस पर जैसे ही किलीक करेंगे तो हमारा पेज ओपेन हो जाएगा और पेज ओपेन हो जाएगा तो इसमें देखिए साप से लिखा है दोस्त कि आफ्लाइन मोपप कॉंसलिंग के संबंधित सूचना है 17 तारीक को यह परकासित कर दिया गए था लेकिन मेरे पास इसलिए मैं 18 लिंक आज से के लिए बिलिंग करना मोपप कर ना है गोष्ब 20 तारिक से 31 तारिक तक है अगसा को हैं तो आज वो गया तो हो गया तो ऑनleine मिलिंग्स है क्या यह कैसे करेंगे तॉ से 31 तक करना है। यह कुछ नहीं है Oh लिंग्स परी जाना। यहιं कि यहारब अपर प्लतफ तबना में और याश्च करना है कि मह और मैं इच्छु मेरे पास इच्छा है मैं इच्छुक हूं कि मुझे मोपप कॉंसलिंग के द्वारा पॉल टेकनिक कॉलेज में एड़ीशन मिल जाए तो इसलिए उसमें यस करना है और जैसे ही एकाइस और 31 के बीच में यहां सुडिल देखिए अगर आप यस कर लेते हैं तो आपको कॉंसलिंग प्रोग्राम टीन तारीक को टीन मुममबर को अप्लोड कर दिया जाएगा उसमें पिडियुप अप्लोड रहेगा उसमें आपका रॉल नूमर सर्च कर लेना है और उसी के बाद आपको पास तारीक से कॉंसलिंग श्टार्ट होगा और आपका मैसेज आ जिएगा यस तो उसका प्रिंट जरूर निकल वा लिजेगा क्योंकि वहां कॉंसलिंग के समय प्रिंट देखेगा कि लिए मेरे दोस्त तो यह समझ गए कि मौपप कॉंसलिंग है क्या कैसे करें और इसके बाद आप लोगों को एक सुचना देता हुना कि जो भी नहीं लगेगा यह आप कंफ्यूज दूर रहें उसी जो पहले आपको लग चुका एडवीशन चार्ज में हो जाएगी मौपप कॉंसलिंग अगर आपको ऐसा लगता है तो आप भी इसमें भाग ले सकते हैं तो मौपप कॉंसलिंग करे कैसे इसके बारे में और डॉक्में इस देखिए पढ़ लीजिए जो हमने पहले भी वीडियो इसका डाला है वहीं सब ले जाना और मैट्रिक का मूल परमान पात्रे डॉक्में वरिपिकेशन राइंग काड़ स्लीप के लिए यह सब लेका जाना है और देखिए मेरे दोस्त मैं चलता हूँ अब कि मौपप करने के लिए वाइस वैसा ही भी सीप जैसी जाएबा यहाँ लिंग यहाँ है मेरे दोस्त लॉन बिलिंग्स पर डीच सी मवपप कांसलिंग इसक गुलिक करना है बस कुछ नहीं आ यहाँ पर डाल यहाँ पर रॉन नंबर डालन यहाँ पर डेटाव बढ़ डलना है और इस तो रैंक कीजिएगा वैसे हीं फिर यस की ऑप्सान है यस कर देना है मेरे दोस्त मेरे पास किसी अश्टूडेंट का है नहीं कि मैं शो करके दिखा दू और यस करके डशन कर देना और इसका प्रिंट निकालके रख लेना है और जब जैसे ही डेट जो दिया है तिन तारी को जारी करेगा पांच तारीक से मौप अश्टार और बता देते हैं मेरे दोस्त कि यह आई-एस भवन पटना कहां पे होगा आई-एस भवन पटना यह हवाई अड़ा के पास इसका मैंने वह जो पीडिएप दिखा रहा था उसमें दिया हुआ है अप उसमें पढ़ लिए यह म यह मैं अपलोड कर दिया हूँ अब वहां से देख लीजिए तो आई-एस भवन पटना जाना है और फुलबारी शरीप के नजदीक हवाई अड़ा के पास है और वहां जाके आफ्लेंड करा लेना है कि लिए में दोस्त कराने में कोई परसानी नहीं होगी और आपको मिल ज झाल झाल